आज तेरे क्योंकि अमिच्छा जी कितने चुनाव में क्या-क्या आंख्रे दिये हैं अब सब मैटर और रेकॉर्ड है आप देख लीजिए कि वेस्ट बेंगॉल चुनाव में कितना कहा था हिमाचल चुनाव में कितना कहा हर इलाके में अमिच्छा जी ऐसे आंख्रे देते है हैं जो कभी हकीकत में नहीं होती है और ये भी एक और उदारन है तो मेरे ख्यार में जो भी हमिद्शान ये कहते हैं ना उसको आप डिसकाउंट कीजिए करीब 30-40 प्रतिशत और फिर देखेंगे कि क्या असलियत होगा अगर आप असलियत में इतने confident हो तो प्रधान मंत्री इस किसम के बाते करेंगे जो प्रधान मंत्री अभी उनकी desperation दिखा रहे हैं जो जिस किसम की बातें वह तो कर रहे हैं कुछ 2-3 हवते से, मेरे खिАल में यह पष्ट है कि भाजापा पता कि उन के हाल बहुत बुरा होने वाला है और इसलिए जो भी उनने के मन में आते हैं वो लोग कहना चाहते खिया कि वो ज़रा सा डेस्परिट हो चुके मैं आप से कहूंगा, ये नहीं होने वाला है भाजापा के हाल बहुत बुरा है और सरकार के बदलाव आने का वक्त आ गया है देखे बेरी बाद यह है कि राहुल गांदी कभी कुछ नहीं कहा पाकिस्तान के बारे में जो ऐसे डिस्रो कर सकते हैं कोई एक्स मंत्री कोई ट्वीट लगाया उसका मतलब हम किसी का समयतर नहीं चाहते हैं पाकिस्तान माइंड यूरोन बिजनस हम तो हमारी बिजनस को हम देख रहे हैं पर दूसरी बात है यह कौन कह रहा है नेरेंदर मोधी जो करीब 20 साल से कोई और पाकिस्तान मों गया है और जो उसके बाद पठान कोट में जब हमला हुआ उसने किसको बिलाया देखने के लिए पाकिस्तान के इंटेलिजनस पाकिस्तान के आईसा है तो इस किसम के प्रधान मंत्री जो भरोसा किया पाकिस्तान को वो अभी हमें आरोब दे रहे हैं हमारी मर्यादा थी कि हमने यह सब नहीं बताए पहले लेकिन प्रधान मंत्री इस किसम की बाते करेंगे तो हम जवाब देना ही पड़ेगा हमें अरे दस सार वो लोग सत्य में है पियो के कहां से ले आए ये सब चुनावी जुम्ला है आपको मालम है कि चुनाव के बात वो जो भी मर्जी कहते हैं और 45 साल से एक अच्छा समझाओता से चल रहा था अभी 26 पॉट में चीनी फौज आके बैटे हैं और हमारे जवानों को जाने का इजाज़त नहीं दिया और जब कोई जाने का कोशिश किया बीस लोग बीस जवानों को ये लोग मारा दिया चीन तो मैं कह रहा हूं कि उसको उ प्रदान मंत्री कोँण होगा एक एक साल बनाएंगे कि नहीं यार प्रदान मंत्री तो हमें कोई तक्रीफ ने चुनने के लिए लेकिन 26 पार्टी एक साथ मिलके चुटे करेंगे ना यहां तो कोई बताने सकेंगे क्योंकि चुना होने दो रिजल्ट आने दो और हम साब मे कि चिंता है हमारे पार्लिमेंटरी सिस्टम में पार्टी के लिए वोट दे रहे हैं प्रेजिदेंशल सिस्टम थोड़ी है लेकिन अपना मोदी सहाब एक पार्लिमेंटरी सिस्टम ऐसे चला रहा है जैसे कि प्रेजिदेंशल सिस्टम हो प्रेजिदेंशल सिस्टम में सब लोग एक वैक्टी क्ले वोट कुट देता है पार्लीमेंटरी सिस्ट dafür हम पार्टी को मौल्य देखते हैं अलग अलग continuous में उसके पीड दोन मिलाकर एक निफा कोच operation कर लेते हैं यह पहले भी हो चुका है कि 2004 में आपको जब वोट देने के लिए गए थे आपको पता था कि मनमों सिंग सार आएंगे कभी नहीं तो यही है कि हमारे देश में कोईलिशन सरकार ऐसे ही बनते हैं और अच्छा काम भी कर पाएंगे